प्यारे बच्चों, आइए इस वीडियो में हम देखेंगे Class 10th का मैथ का ये बारहवां चैप्टर जिसका नाम है वृतों से संबंधित क्षेत्रफल। इस चैप्टर से जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, उन सभी प्रश्नों के ऊपर हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और सभी प्रश्नों को ध्यानपूर्वक से समझिए। अगर आप इसके पहले का चैप्टर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप जा कर के बारी बारी से सभी चैप्टर को देख सकते हैं। तो चलिए बिना देर के हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
प्रश्न आपके सामने है कि 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त में एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण बनता है, तो त्रिज्या का क्षेत्रफल निकालें। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर ये आपका त्रिज्यखंड हो गया, तो यहाँ त्रिज्या आर बराबर है 6 सेंटीमीटर तथा चाप केंद्र पर बना कोण कितना है, थीटा बराबर 60 डिग्री। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर हुआ, ठीक है, प्रश्न से त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर होता है, है ना। थीटा का मान है साठ डिग्री, तीन सौ साठ हो जाएगा, पाई का मान बाईस बटे सात, और त्रिज्या का मान था छः, छः गिना छः हो गया। इसको जब हम हल करेंगे, हल करने के बाद आएगा अठारह दशमलव आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए, तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि अतः त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर अठारह दशमलव आठ छः सेंटीमीटर स्क्वायर लगभग। ठीक है, चलिए अब आते हैं अगले प्रश्नों पर। अगला प्रश्न आपके सामने है कि एक साइकिल पाँच पाँच हज़ार चक्कर में ग्यारह किलोमीटर की दूरी तय करती है, पहिए का व्यास ज्ञात किया। तो यहाँ साइकिल द्वारा पाँच हज़ार चक्कर लगाने में तय की गई दूरी ग्यारह किलोमीटर है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, ग्यारह किलोमीटर दूरी तय करने में पाँच हज़ार चक्कर लगाया, तो पहले आप एक चक्कर का निकाल लो, क्योंकि एक चक्कर निकाल लेंगे तो वो क्या हो जाएगा, वृत्त की परिधि हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ से आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इसको आप क्या करो, किलोमीटर को मीटर में बनाने के लिए एक हज़ार से हम गुना करेंगे तो हो जाएगा आपका ग्यारह हज़ार मीटर। अब ग्यारह हज़ार मीटर को सेंटीमीटर में बनाओगे तो सौ से गुना करोगे, है ना, तो हो जाएगा आपका कितना, ग्यारह लाख सेंटीमीटर। ठीक है, तो पहिए का व्यास बराबर हुआ। ठीक है, प्रश्न से पहिए की परिधि बराबर हो जाएगा साइकिल द्वारा तय की गई कुल दूरी। अब देखिए साइकिल द्वारा तय की गई कुल दूरी क्या आ गया, ये आ गया आपका, है ना, और कुल चक्कर कितना लगाया था पाँच हज़ार, तो इस प्रकार से आपका परिधि निकल करके आ जाएगा कितना, देखिए यहाँ पर आ गया दो सौ बीस। ठीक है, चलिए अब हम निकाल देंगे इसका व्यास कैसे निकलेगा, तो पहले निकाल दो परि परिधि इसका, पहिए की परिधि बराबर होता है सूत्र टू पाई आर, परिधि का मान आया था अभी कितना दो सौ बीस, इसके बाद हम आर का मान यहाँ से निकाल लेंगे पैंतीस आ गया, तो अतः पहिए का व्यास बराबर हो जाएगा आर गुने टू, है ना, क्योंकि ये होता है त्रिज्या यहाँ से यहाँ तक, अपना है पैंतीस, पैंतीस गुने टू यानी कि सत्तर, तो अतः हम लिख सकते हैं कि अतः पहिए का व्यास बराबर सत्तर सेंटीमीटर। चलिए।
तो प्यारे बच्चों, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कर बताएं, और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो चलिए हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।